Hello, welcome to all students. आज मैं अपने short notes की कड़ी में क्लास टेंथ ज्योग्राफी से रिलेटेड चैप्टर चार जो कृषि में है और उससे रिलेटेड मैं आज एनसीईआरटी based short notes बताऊंगा इस चैप्टर के। तो प्रारंभिक जीविका निर्वाह कृषि के बारे में इसमें पहला पॉइंट आता है। तो प्रारंभिक जो हम कृषि जीविका निर्वाह करते थे, यानी कि कृषि किस पर बेस्ड थी शुरुआती रूप में, तो उसके बारे में चर्चा है। हल, डाओ और खुदाई करने वाली कर्तन दहन प्रणाली, जिसे स्लैश एंड बर्न बोलते थे। उत्तर पूर्वी राज्यों जैसे असम, मेघालय, मिजोरम और नागालैंड में इसे स्लैश एंड बर्न को झूम बोलते थे। मणिपुर में पामलव और छत्तीसगढ़ के बस्तर जिले और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में इसे दीपा कहते हैं। मध्य प्रदेश में बेबर या दहिया, आंध्र प्रदेश में पोंडू या पोडू, उड़िया में पामाडाबी, कोमान, राजस्थान में वालरे, झारखंड में कुरुवा। अब हम वाणिज्यिक कृषि की बात करते हैं। इस तरह की कृषि के मुख्य लक्षण आधुनिक निवेशों जैसे अधिक पैदावार देने वाले बीजों, रासायनिकों, उर्वरकों और कीटनाशकों के प्रयोग से उच्च पैदावार करना है। वाणिज्यिक यानी कि कमर्शियल कृषि की बात करें, कमर्शियल कृषि क्या होता है कि इसमें क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा कृषि पैदा करना। कम जगह है आपके पास, कम संसाधन है, उसमें आप इसको अपने लिए भी रखना और बेचने के लिए भी, वाणिज्यिक यानी कि व्यापार के रूप में रखना, कमर्शियलाइजेशन जिसको कहते हैं। एग्जाम्पल हरियाणा, पंजाब में चावल वाणिज्य की एक फसल है, परंतु उड़ीसा में यह एक जीविका फसल है। रोपण कृषि भी एक प्रकार की खेती में एकल फसल बोई जाती है। शस्य प्रारूप, भारत में तीन शस्य ऋतुओं हैं, जैसे इस प्रकार है: रबी, खरीफ और जायद। रबी में अप्रैल से जून तक का समय होता है, खरीफ में सितंबर से अक्टूबर में का समय होता है। आगे है गेहूं भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। मोटे अनाज जिसे मिलेट्स बोलते हैं, ज्वार, बाजरा और रागी होते हैं। अखाद्य फसलें रबड़ भूमध्य रेखीय क्षेत्र की फसल है।
इसको 200 सेंटीमीटर की अधिक वर्षा और 25 डिग्री से अधिक तापमान वाली नम और बादर आर्द्र जलवायु की आवश्यकता होती है। कपास कपास उत्पादन में भारत का विश्व में तीसरा स्थान है। जूट, सुनहरा रेशा कहा जाता है इसे। यह फ़सल बाढ़ के मैदानों में जल निकास वाली उर्वरक मिट्टी में उगाई जाती है। प्रौद्योगिकी और संस्थागत सुधार, टेक्नोलॉजिकल जो सुधार हुए हैं, जमींदारी आदि, जमींदारी व्यवस्था को समाप्त कर दिया गया है। भूमि की चकबंदी, सहकारिता तथा जमींदारी व्यवस्था को समाप्त किया गया है। श्वेत क्रांति यानी कि ऑपरेशन फ्लड, श्वेत क्रांति यानी कि दूध का उत्पादन बढ़ा दिया गया। PAIS किसान क्रेडिट कार्ड दुर्घटना योजना चालू की गई। खाद्य सुरक्षा पर बीपीएल, एपीएल सब्सिडी दी जाने लगी। वैश्वीकरण का प्रभाव कि कीटनाशक अब अवेलेबल होने लगे, ऑर्गेनिक फ़ार्मिंग होने लगी। तो ये सब चैप्टर चार के इन शॉर्ट्स में हमने जानकारी ली। तो आगे भी अगले चैप्टर की जानकारी के लिए आप इस चैनल से जुड़े रहिए। इस चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करिए। धन्यवाद।